Hi guys, welcome to Catch Through Words. My name is Surbhi Khatri और हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी assertion and reason की सीरीज़। ठीक है, तो हम class 12 physics के चैप्टर नंबर 9 पे पहुँचे हैं, यूनिट नंबर 6, जिसमें आज डिस्कस करने वाले हैं हम 20 assertion and reason type questions, ठीक है, सॉल्यूशंस विथ एक्सप्लेनेशन। तो optics का पार्ट नंबर फर्स्ट आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि है हमारा ray optics. ठीक है, तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं ray optics. स्टार्ट करते हैं directions. In the following questions, statement of assertion is followed by a statement of reason. While answering a question, you are required to choose the correct one out of the given four responses and mark it as. देखिए, अब तक तो हम यूनिट 5 तक के assertion reason question देख चुके हैं और आपको बहुत अच्छी तरीके से आइडिया भी हो गया होगा कि ये किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं और इनको किस तरह से सॉल्व करना रहता है। ठीक है, फिर भी मैं न्यू स्टूडेंट्स के लिए एक बार और रिपीट कर देती हूँ। डायरेक्शन में क्या है, देखिए हमारे पास दो स्टेटमेंट होते हैं। एक स्टेटमेंट को हम बोलते हैं असर्शन और जो दूसरा स्टेटमेंट होता है हमारा उसको हम बोलते हैं रीज़न। ठीक है, हमें दोनों ही स्टेटमेंट को अच्छी तरह से पढ़ना रहता है और फिर हमें इन चारों ऑप्शन, ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन जो है वो चूज़ करना रहता है। ठीक है, ऑप्शन ए चूज़ करना है if both assertion and reason are true and the reason is the correct explanation of assertion. देखिए, हमें ए ऑप्शन तभी चूज़ करना है जब हमारे असर्शन और रीज़न दोनों ही सही हो स्टेटमेंट, और हमारा जो सेकंड स्टेटमेंट है यानी कि जो हमारा रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, तो हमें ए ऑप्शन चूज़ करना है। उसके बाद B, if both assertion and reason are true but the reason is not the correct explanation of assertion. अगर हमारा असर्शन सही है, रीज़न भी सही है, लेकिन हमारा जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, तो हम जो है वो ऑप्शन नंबर बी चूज़ करेंगे। ठीक, C, if assertion and if assertion is true but the reason is false. अब इसमें से जो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट है यानी कि असर्शन जो है वो ट्रू है और जो रीज़न है वो फॉल्स है, तो हमें ऑप्शन नंबर सी चूज़ करना है। और उसके बाद last, if both assertion and reason are false, अगर हमारे दोनों ही स्टेटमेंट जो गिवन है वो गलत है तो हमें ऑप्शन नंबर डी जो है वो चूज़ करना है। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। The flash of lightning is seen before the sound of thunder is heard. बिल्कुल सही बात है कि जब भी थंडर होता है, ऑकर होता है, तो उसका जो साउंड है वो हमको बाद में सुनाई देता है और जो लाइटनिंग है, जो फ्लैश है, वो हमको पहले दिखाई देती है। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि speed of light is greater than the speed of sound. Reason पढ़ते हैं।
Speed of sound is greater than the speed of light. तो आप देख सकते हैं assertion जो है वो बिल्कुल सही है और यहाँ पर जो गिवन reason है वो गलत है। ठीक, assertion is true but the reason is false. तो हमें ऑप्शन नंबर सी जो है वो चूज करना है। ठीक है, तो इस तरह से सॉल्व करते जाएंगे हम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं बहुत ही ईजी और सिंपल क्वेश्चन से और फिर धीरे-धीरे हमारा जो लेवल है वो टफ होता जाएगा। ठीक है, second question, assertion, the sun looks bigger in size at sunrise and sunset than during a day. Assertion जो है वो बिल्कुल सही है। अगर हम बात कर रहे हैं कि सनराइज और सनसेट के टाइम पे, तो सनराइज और सनसेट के टाइम पे जो हमारा सन है वो कहाँ होता है, हॉरिजन पे होता है। ठीक है, और अगर ड्यूरिंग the day बात करते हैं तो वो एग्जैक्टली हमारे हेड के अबव होता है, राइट। reason क्या है, the phenomena of diffraction bends light rays. देखिए reason यहाँ अपने आप में सही है, डिफ्रैक्शन में क्या होता है, लाइट रेज जो है वो बेंड होती हैं। ठीक है, तो reason अपने आप में सही है, assertion अपने आप में सही है, लेकिन हमारा जो reason है वो हमारे assertion को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, इसलिए ऐसे में हम जो है वो ऑप्शन नंबर बी चूज करेंगे, where assertion and reason both are true but the reason is not the correct explanation of assertion. ठीक है, और ऐसा क्यों होता है, जो सन है वो सनसेट के टाइम पे या सनराइज के टाइम पे बड़ा दिखता है, तो ये है इसका जो reason आएगा वो आएगा ड्यू टू रिफ्रैक्शन, है ना। रिफ्रैक्शन की वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर हम देखें अलग-अलग हाइट होगी, जब सन, सनराइज की हम बात करें और सनराइज सनसेट की हम बात करें तो यहाँ पर, और जब ड्यूरिंग the day में हमारा जो सन होता है उनके हाइट में जो है वो डिफरेंस आता है, एटमॉस्फेयर में जो हाइट है और हाइट के डिफरेंस के होने की वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में डिफरेंस आता है और उसी की वजह से यहाँ पर रिफ्रैक्शन होकर होता है और रिफ्रैक्शन की वजह से ही हमको ऐसा लगता है कि सनसेट के टाइम पे या सनराइज़ के टाइम पे हमारा जो सन है वो हमको थोड़ा बड़ा दिखता है as compare to during the day. ठीक है, बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Assertion, in optical fibre the diameter of the core is kept small. Optical fibre जो है वो एक एप्लीकेशन है किसका, टी आई आर का, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का। ठीक है, तो इसमें जो डायमीटर है कोर का उसको स्मॉल रखा जाता है। assertion एकदम सही है यहाँ पर। reason पढ़ते हैं, this smaller diameter of core ensures that the fibre should have incident angle more than the critical angle required for total internal reflection. बिल्कुल सही है, assertion भी यहाँ पर सही है और हमारा जो reason है हमारे assertion को करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है। ठीक है, इसलिए हमको चूज करना है ऑप्शन नंबर ए। देखिए होता क्या है, ऑप्टिकल फाइबर जो है वो एप्लीकेशन है किसका, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का। ठीक है, अगर हमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन चाहिए तो उसके लिए हमारा जो इंसिडेंट एंगल है वो कैसा होना चाहिए, greater than the critical angle. ठीक, ये कंडीशन होती है किसकी, टी आई आर की। अब अगर हमारा जो कोर है अगर हमारे पास एक कोर है, ठीक, अगर हमारा जो कोर होगा, ठीक है, यहाँ पर कोर होता है और इसके आउटर वाले में होता है क्लेडिंग, ठीक है, तो जो हमारा कोर है वो उसका जो डायामीटर है वो अप्रॉक्सीमेटली कितना होना चाहिए, टेन माइक्रोमीटर, ठीक है, इतना होना चाहिए। ये डायमीटर होना चाहिए किसका, कोर का। स्मॉलर डायमीटर जो होगा कोर का, उसमें अगर जो लाइट इंसिडेंट होगी उस इंसिडेंट लाइट का जो एंगल होगा, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंट इंसिडेंस, वो कैसा होगा, ग्रेटर होगा क्रिटिकल एंगल से, ठीक है। यानी कि हमारा जो जितना छोटा हमारा कोर का डायमीटर होगा उतना ही ज़्यादा इंसिडेंट एंगल होगा, ठीक है। इस वजह से जो कोर है उसका डायमीटर कम से कम रखा जाता है, ठीक। तो इसलिए यहाँ पर असर्शन और रीज़न दोनों ही सही है। देखिए रीज़न को फिर से पढ़ते हैं। This smaller diameter of the core ensures that the fiber should have incident angle more than the critical angle. बिल्कुल सही बात है, टीआईआर के लिए हमें इंसिडेंट एंगल ही तो ज़्यादा करना रहता है और जो डायमीटर है अगर उसको हम जितना ज़्यादा छोटा रखेंगे उतना ही ज़्यादा हमारा इंसिडेंट एंगल होता जाएगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number A. I hope आपको ये समझ आया हो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। असर्शन, डायमंड ग्लिटर्स ब्राइटली। जो हमारा डायमंड है वो शाइन करता है, ग्लिटर करता है, किसकी वजह से? ये भी जो है ये एक एप्लीकेशन है, फिनोमेना है, किसकी वजह से ऑकर होता है ये? टीआईआर की वजह से, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से। रीज़न पढ़ते हैं, diamond does not absorb sunlight. बिल्कुल सही है, रीज़न देखिए अपने आप में सही है, असर्शन जो है वो अपने आप में सही है, लेकिन हमारा जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, ठीक है। अगर हम डायमंड की बात करें तो डायमंड का जो क्रिटिकल एंगल है, डायमंड का जो क्रिटिकल एंगल है वो अप्रॉक्सीमेटली कितना होता है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर डिग्री, ठीक है। और जो लाइट होती है वो यहाँ पर क्या करती है, सफ़र करती है। जैसे अगर हमारे पास एक डायमंड का स्ट्रक्चर है, उसमें अगर, हाँ, अगर हमारे पास एक डायमंड का स्ट्रक्चर है और उसमें अगर लाइट जो है वो एंटर कर रही हो, जैसे ये, ठीक है, हाँ, अब इसमें अगर लाइट जो है वो एंटर हुई तो उसके बाद जो लाइट एंटर होती है यहाँ पर मल्टीपल क्या होने लगेंगे, ऐसे टीआईआर होने लगेंगे ना, मल्टीपल रिफ्लेक्शंस अंदर अंदर होने लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें अंदर टीआईआर की फर्स्ट कंडीशन क्या होनी चाहिए, लाइट रे कहाँ से जा रही है, from denser to rarer medium, है ना। और टीआईआर कब पॉसिबल होता है, जब क्रिटिकल एंगल कैसा हो, स्मॉलर हो, और हमारा जो इंसिडेंट एंगल हो वो कैसा हो, ग्रेटर हो, ठीक है। तो डायमंड में ऐसा पॉसिबल होता है क्योंकि डायमंड का जो क्रिटिकल एंगल है वो 24 होता है, ठीक है, और इसी वजह से यहाँ पर जो टीआईआर है वो पॉसिबल होता है और अंदर जो लाइट है वो इसके अंदर जाएगी तो सही, बट इसका मतलब ये नहीं है कि जो हमारा डायमंड है वो इसको एब्जॉर्ब कर लेता है। कभी ना कभी तो जो इंसिडेंट एंगल होगा वो क्रिटिकल एंगल से कैसा हो जाएगा, कम, और उस टाइम पे हमारी जो लाइट रे होगी वो जैसे अंदर गई है वैसे बाहर भी वापस लौट आएगी। इसलिए हम ये नहीं बोल सकते कि जो डायमंड है वो हमारी सनलाइट को या हमारी इंसिडेंट लाइट को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, तो ये जो डायमंड है वो ग्लिटर करता है किसकी वजह से, टी आई आर की वजह से। ठीक, तो यहाँ जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। अगर हम रीज़न पढ़ें, रीज़न में क्या लिखा है, diamond does not absorb sunlight. तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी सही है, असर्शन वाला स्टेटमेंट भी सही है, लेकिन जो रीज़न है हमारा वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पर चूज़ करेंगे ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Assertion, endoscopy involves use of optical fibres to study internal organs. एकदम सही है कि जो एंडोस्कोपी है उसमें क्या होता है, इंटरनल ऑर्गन्स की स्टडी की जाती है और उसमें यूज़ किए जाते हैं optical fibres. Reason, optical fibres are based on phenomena of total internal reflection. एकदम सही है कि ऑप्टिकल फाइबर जो है वो किस पर बेस्ड रहते हैं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। तो यहाँ पर असर्शन और रीज़न दोनों ही सही हैं और जो रीज़न है हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है। ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर्स का तो यही तो यूज़ है कि वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करके क्या पहुंचाता है, मैसेज पहुंचाता है। ठीक है, तो जो हमारा असर्शन भी सही हो, रीज़न भी सही हो, रीज़न हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, इसलिए हम चूज़ करेंगे ऑप्शन नंबर ए। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Assertion, virtual images are always erect. एकदम सही है असर्शन यहाँ पर कि जो भी वर्चुअल इमेजेस होती हैं वो कैसी होती है, इरेक्ट होती है, इरेक्ट। ठीक है, रीज़न पढ़ते हैं, virtual images are formed by diverging lenses only. देखिए रीज़न जो है यहाँ पर गलत हो गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि जो वर्चुअल इमेजेस है वो सिर्फ और सिर्फ डाइवर्जिंग लेंस क्रिएट करते हैं। लेकिन अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करें जो कि होता है कन्वर्जिंग लेंस, ठीक है, अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करें जो कि होता है कन्वर्जिंग लेंस, तो कन्वर्जिंग लेंस में भी वर्चुअल इमेज फॉर्म होती है। कब? जब हमारा, जब हमारा जो लेंस है, जब हमारा ये जो लेंस है और जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर प्लेस्ड हो, ऑप्टिकल सेंटर और फोकल लेंथ के बीच में, राइट। जब हम एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करते हैं तो यह है ऑप्टिकल सेंटर और यहाँ पर है फोकल लेंथ। अगर हमने एक ऑब्जेक्ट को फोकल लेंथ और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में प्लेस्ड किया है ऐसे, तो जो यहाँ पर इमेज फॉर्म होगी वो भी एक वर्चुअल इमेज होगी। ठीक है, तो एक कन्वर्जिंग लेंस भी वर्चुअल इमेज फॉर्म कर सकती है। तो यहाँ जो गिवन असर्शन है वो करेक्ट है, लेकिन हमारा जो गिवन रीज़न है वो कैसा है, फॉल्स है, ठीक है। अच्छा, ये virtual images are always erect का एग्जाम्पल तो हम वैसे भी देख सकते हैं डेली लाइफ में, जो हमारा प्लेन मिरर होता है उसमें भी तो वर्चुअल इमेज फॉर्म होती है ना, तो वो भी कैसी होती है, इरेक्ट होती है, ठीक है। तो हमारा जो असर्शन है वो करेक्ट है, लेकिन जो गिवन रीज़न है वो रॉन्ग है, ठीक। तो हमारा जो ऑप्शन होगा, जो हमारा आंसर होगा वो होगा option number C, assertion is true while the reason is false. Next question, assertion, a concave and convex lens both have same focal length in air. When they are submerged in water, they will have the same focal length. बिल्कुल गलत है ये तो। देखिए जो हमारा गिवन असर्शन है वो ही यहाँ पर गलत है। क्या बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास एक कॉन्केव या फिर कॉन्वेक्स लेंस दोनों हैं, ठीक है, और उन दोनों का जो फोकल लेंथ है एयर में, और अगर हमने उन दोनों लेंसेज को वाटर के अंदर डाला तो उनका जो फोकल लेंथ होगा वो सेम ही रहेगा, ऐसा नहीं होता है। लेकिन जब भी हम किसी कॉन्वेक्स लेंस को या कॉन्केव लेंस को वाटर के अंदर डालते हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में फ़र्क पड़ेगा, क्यों फोकल लेंथ में फ़र्क पड़ेगा, किसकी वजह से, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के चेंज होने की वजह से। क्योंकि अगर हम बात करें जो फोकल लेंथ है लेंस की, वो किस पे डिपेंड कर रही है, one upon F is equal to, आपने ये रिलेशन देखा होगा एन माइनस वन, ठीक है, और यहाँ पर आता है one upon R one minus one upon R two, ठीक है, one upon R one minus one upon R two, ठीक। I can not write completely here, but आपको ये रिलेशन आपने स्टडी किया होगा कि one upon F is equal to क्या होता है, या फिर ऐसे पढ़ा होगा one upon F is equal to one upon F is equal to N two upon N one minus one and one upon R one minus one upon R two, कुछ इस टाइप का रिलेशन आपने देखा होगा, ठीक है। तो यहाँ से भी अगर हम देखें कि अगर हमने क्या किया है, लेंस को वाटर में डाला है तो वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो कैसा होता है, ग्रेटर, ठीक। लेकिन अगर हम उन दोनों के नेट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करें तो नेट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाता है, डिक्रीज, और नेट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के डिक्रीज होने की वजह से यहाँ पर क्या होने लगेगा, जो फोकल लेंथ होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। तो जैसे ही हम, जैसे ही हम कॉन्वेक्स या कॉन्केव लेंस को वाटर के अंदर डालेंगे तो उसका फोकल लेंथ जो है वो सेम नहीं रहेगा, फोकल लेंथ में फ़र्क आ जाएगा, ठीक है। इसलिए जो गिवन असर्शन है यहाँ पर देखिए लिखा है फोकल लेंथ कैसी होगी, उसकी सेम होगी, ठीक है, लेकिन सेम नहीं होगी, ठीक। तो यहाँ गिवन असर्शन ही रॉन्ग है। The refractive index of water is smaller than the refractive index of air, ये रीज़न जो है वो भी गलत है, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का कैसा रहता है, greater as compare to refractive index of air. तो यहाँ पर हम ऑप्शन नंबर डी चूज करेंगे, where assertion and reason both are false, ठीक है।
अगर इसको हमें ऐसे भी समझना हो तो ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसे देखिए हमारे पास क्या रिलेशन है, N two minus N one, जैसे हमारे पास रिलेशन क्या था, वन अपॉन एफ जो है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, N two upon N one minus one. यहाँ पर एन टू क्या है, वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें लाइट एंटर कर रही है, जैसे हमारा लेंस में एंटर करेगी, और एन वन क्या है, हमारा सराउंडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो पहले सराउंडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना था, एयर का वन, और अब जो है सराउंडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वो कितना हो जाएगा, वो, अ, बड़ा हो जाएगा, यानी कि अगर हम वाटर में डाल रहे हैं तो ये कितना हो जाएगा, वन पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये ओवरऑल जो रिलेशन है, ये ओवरऑल रिलेशन जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, और ये अगर रिलेशन डिक्रीज हो गया मतलब हमारा वन अपॉन एफ वाला रिलेशन, ये वन अपॉन एफ भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम हमारा वन अपॉन एफ जो है वो डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब जो फोकल लेंथ होगी वो क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, ठीक है। ऐसे भी हम इसको समझ सकते थे, ठीक। तो अगर हम सिर्फ और सिर्फ एन वन को और एफ को कंपेयर करें तो एन वन यहाँ पर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ रहा है तो हमारा जो एफ है वो भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। ऐसे भी आप समझ सकते हैं इसको, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आया हो। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक। Eighth question, assertion. If a convex lens is kept in water its convergent power decreases. Same वही चीज़ यहाँ पर फिर से रिपीट हुई है कि अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस को वाटर के अंदर डाल दें, ठीक है, तो उसकी फोकल लेंथ जो है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। और अगर फोकल लेंथ इंक्रीज हो गई मतलब उसका जो कन्वर्जेंट पावर है वो डिक्रीज होने लगता है, वो थोड़ी सी बिहेव करती है डाइवर्जिंग लेंस की तरह, ठीक। तो रीज़न क्या है देखिए, focal length of convex lens in water increases, बिल्कुल सही बात है, जो फोकल लेंथ है वो इंक्रीज हो जाती है और जो रीज़न है वो भी एकदम सही है, इसलिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा हमारा वो होगा option number A, assertion and reason are true and the reason is correct explanation of our assertion, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है assertion. Dispersion of light occurs because velocity of light in a material depends upon its colour. देखिए जो डिस्पर्शन है लाइट का वो ऑकर करता है किसकी वजह से, क्योंकि जो डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी होती है लाइट के अंदर जो कलर की, उसके ऊपर डिपेंड करता है, है ना। गिवन असर्शन जो है यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगर हम रीज़न पढ़ें, the dispersive power depends only upon the material of the prism, not upon the refractive angle of the prism. बिल्कुल सही है, देखिए रीज़न भी यहाँ पर सही है, असर्शन भी सही है, लेकिन हमारा जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, ठीक है, है ना। अगर हम बात करें डिस्पर्सिव पावर की तो उसको डिनोट किया जाता है ओमेगा से। ये किसके बराबर होता है, refractive index of violet minus refractive index of red upon refractive index of yellow minus one, ये रिलेशन होता है। तो यहाँ से साफ-साफ समझ में आ रहा है कि जो डिस्पर्सिव पावर है वो डिपेंड करती है मटेरियल ऑफ द प्रिज्म यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे। तो हमारा जो गिवन रीज़न है वो बिल्कुल सही है, ठीक है।
गिवन रीज़न जो है वो बिल्कुल सही है, अपने आप में सही है, लेकिन असर्शन को रीड करें, देखिए dispersion of light occurs because of velocity. ये जो डिस्पर्जन है वो किसकी वजह से हो रहा है? जो कलर में अलग-अलग वेलोस-, वेलोसिटी है उसकी वजह से, यानी कि हम बोल सकते हैं वेवलेंथ की वजह से, है ना। तो असर्शन यहाँ पर एकदम सही है, लेकिन हमारा जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, तो इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number B. Assertion is true, assertion and reason both are true, but the reason is not the correct explanation of assertion. ठीक। Tenth assertion, the clouds in the sky generally appear whitish. जो क्लाउड्स हैं, है ना, वो स्काई में जनरली कैसे दिखते हैं? वाइटिश दिखते हैं। क्यों? क्योंकि क्लाउड्स के अंदर क्या होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स वगैरह होते हैं जिनका साइज़ जो है वो बड़ा होता है, और अगर उनका जो साइज़ है वो बड़ा होता है तो स्कैटरिंग जो है वो यहाँ पर ज़्यादा नहीं हो पाती है। ठीक है, और स्कैटरिंग ज़्यादा नहीं हो पाती है मतलब वाइटिश ही दिखेगा वो। ठीक है, तो यहाँ पर जो रीज़न आना चाहिए ऐसा किसकी वजह से होता है? स्कैटरिंग की वजह से होता है, ना कि डिफ्रैक्शन की वजह से। यहाँ पर लिखा हुआ है डिफ्रैक्शन, अरे डिफ्रैक्शन तो बहुत, अ, जब बहुत छोटे-छोटे वेवलेंथ के पार्टिकल होंगे उसकी वजह से होगा, लेकिन यहाँ पर क्लाउड्स में पार्टिकल कैसे होते हैं? बड़े-बड़े होते हैं, जिसकी वजह से स्कैटरिंग भी नहीं हो पाती, है ना। तो यहाँ जो रीज़न आना चाहिए स्कैटरिंग की वजह से ऐसा होता है, ना कि डिफ्रैक्शन की वजह से। ठीक, तो जो रीज़न है वो बिल्कुल गलत है यहाँ पर, इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी चूज करेंगे। इसका करेक्ट आंसर होगा C, assertion is true while the reason is false. ठीक है, next question, assertion, the rainbow is seen something in the sky when it is raining. When one sees a rainbow one's back is towards the sun. बिल्कुल सही बात है। अगर हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लें, जैसे ये है मेरी वाटर की ड्रॉपलेट, ठीक है, और वाटर की ड्रॉपलेट, और यहाँ से आ रही है सन की लाइट, ठीक। तो वाटर की जो ड्रॉपलेट रहती है उसके ज-, अंदर जैसे ही हमारी लाइट रे एंटर होगी, अब यहाँ से लाइट रे जो है वो ड्रॉपलेट के अंदर पहुँच गई, जहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसा होगा ज़्यादा, और बाहर जो होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, यानी कि अंदर हो गया हमारा डेंसर मीडियम, है ना, और बाहर हो गया हमारा रेयरर मीडियम। तो अब लाइट रे डेंसर से रेयरर जाएगी। अगर इस केस में हमारा जो इंसिडेंट एंगल होगा वो क्रिटिकल एंगल से कैसा होगा, ग्रेटर होगा, तो यहाँ पर हमको टी आई आर देखने को मिलेगा। तो जो रेनबो है उसमें सबसे पहले जो कंडीशन होती है वो क्या हो, होगी कि ये ऐसा क्यों होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से। उसके बाद जब ये लाइट रे वापस लौट करके आएगी तो हम देख सकते हैं कि जो, अ, सनलाइट का एंटर होने का डायरेक्शन है वो कुछ ऐसा है, और जो हमारी फाइनल रे है वो हम देख सकते हैं कि बैकवर्ड डायरेक्शन में है, राइट। इसीलिए अगर कोई रेनबो देख रहा है तो वो उसका जो डायरेक्शन होगा वो कैसा होगा, ऑपोजिट टू द सन, है ना, ऑपोजिट टू द सन। ठीक है, तो हम रीज़न पढ़ लेते हैं। असर्शन जो है बिल्कुल सही है, यहाँ पर रीज़न पढ़ते हैं।
Internal reflection from water droplet causes dispersion. देखिए यहाँ पर डिस्पर्शन कॉज होता है। The final ray in the backward direction, जो फाइनल रे होती है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में होती है, है ना, और जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है उसकी वजह से यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, डिस्पर्शन देखने को मिलेगा। ठीक, तो रीज़न यहाँ पर एकदम सही है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर ए चूज़ करेंगे। रीज़न हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है क्योंकि। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Assertion, the air bubble shines in water. जो एयर बबल है वाटर के अंदर शाइन करता है, ऐसा क्यों भाई? टी आई आर की वजह से, है ना, क्योंकि जो वेलोसिटी है लाइट की स्पीड जो है, स्पीड ऑफ लाइट जो है वो एयर में कैसी होती है, ग्रेटर, और जो वाटर है उसमें इस लाइट की स्पीड कैसी होती है, कम। तो यहाँ पर हमको क्या देखने को मिलेगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, लाइट के डिफरेंस के होने की वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखो दोनों का डिफरेंस हो जाएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिफरेंट हो जाएगा, यहाँ पर टी आई आर कॉस हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर अगर हम रीज़न पढ़ें तो रीज़न अप्रोप्रिएट नहीं कह सकते हम इसको। यहाँ पर क्या लिखा है देखो, यहाँ पर लिखा है it is because of refraction of light, लेकिन रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट इसका मेन जो रीज़न होगा वो नहीं होगा, मेन इसका रीज़न क्या हो जाएगा, टी आई आर होगा। ठीक है, इसलिए हमारा जो रीज़न है वो यहाँ पर गलत होगा। इसका रीज़न क्या आना चाहिए था, T I R, total internal reflection की वजह से ऐसा होता है कि जो एयर बबल है वो शाइन करता है। जिस जिस तरह से जैसे डायमंड शाइन कर रहा था, है ना, वो भी एक एप्लीकेशन है किसका, टी आई आर का। उसी तरीके से ये जो एयर बबल है वो शाइन करता है किसकी वजह से, टी आई आर की वजह से। ठीक है, तो हमारा जो असर्शन है वो करेक्ट है, रीज़न जो है वो फॉल्स है, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी चूज करेंगे। इसका करेक्ट आंसर होगा सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Thirteen, assertion, a double convex lens refractive index 1.5 has focal length 10 centimetre. When the lens is immersed in water n is equal to four by three, its focal length becomes 40 centimetre. एकदम सही है। देखिए अगर हम ये फॉर्मूला यूज़ करें one upon F is equal to N minus one, और क्योंकि डबल कॉन्वेक्स लेंस यूज़ कर रहे हैं तो हम यहाँ पर ले सकते हैं टू अपॉन आर. ठीक है, ये फॉर्मूला यूज़ कर कर हम पहले फोकल लेंथ जो है वो रखेंगे किसकी, एयर फोकल लेंथ रखेंगे लेंस की एयर में, और फिर फोकल लेंथ निकालेंगे वाटर में। ठीक है, और तब जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा जैसे एन, एन की जगह पर हम यहाँ पर लिख सकते हैं N two upon N one लिख सकते हैं, या N L upon N S लिख सकते हैं, यानी कि refractive index of lens to refractive index of surrounding लिख सकते हैं हम। तो यहाँ जो रेशियो आएगा उस हिसाब से ये जो फोकल लेंथ है वो हमको क्या मिलेगी, देखिए सारी वैल्यू पुट करने के बाद हमको जो फोकल लेंथ में रिलेशन निकलेगा दोनों इक्वेशन से, वो निकलेगा कि जो फोकल लेंथ होगी वाटर की वो किसके इक्वल आएगी, four times of focal length of air. ठीक है, और यहाँ पर फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स लेंस इन एयर कितना दिया हुआ था, 10 सेंटीमीटर, और जैसे हम यहाँ पर 4 इंटू टेन करेंगे तो देखिए जो फोकल लेंथ होगी वो कितनी हो जाएगी, 40 सेंटीमीटर हो जाएगी। और यही तो हमारे असर्शन में लिखा हुआ है, ठीक। तो रीज़न में भी देखिए यही जो फॉर्मूला है वो यूज़ करके हम ये जो है फोकल लेंथ निकाल सकते हैं, ठीक है। तो असर्शन भी सही है और हमारा रीज़न भी सही है, इसलिए हम चूज़ करेंगे ऑप्शन नंबर ए। और रीज़न हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, क्योंकि हम इसी में ही सारी वैल्यू पुटअप करेंगे ना। तो पहले एक रिलेशन निकलेगा वन अपॉन एफ ए का, फिर सेकेंड रिलेशन आप निकालिएगा वन अपॉन एफ डब्ल्यू का, और दोनों से ही हमको एक रिलेशन मिलेगा। ये रिलेशन आप याद रखिएगा, एफ डब्ल्यू यानी focal length of water, focal length of lens in water is equal to 4 times of focal length of lens in air, ठीक है। Focal length of lens in water is equal to focal is equal to 4 times of focal length of lens in air, ऐसा रिलेशन निकलेगा, ठीक है। Fourteenth assertion, critical angle of light passing from glass to air is minimum for violet colour. बिल्कुल सही बात है कि जो क्रिटिकल एंगल रहता है, अ, वॉयलेट कलर का, जब लाइट रे ग्लास से एयर में, अ, पास कर रही हो तो जो वॉयलेट कलर का क्रिटिकल एंगल होगा वो कैसा होता है, मिनिमम होता है। देखिए अगर हम बात कर रहे हैं, अ, अगर हम बात कर रहे हैं blue light, sorry violet light की, तो वॉयलेट लाइट में जो वेवलेंथ है वॉयलेट लाइट का वो कैसा होता है, लीस्ट होता है, ठीक है। और इसीलिए ही अगर हम बात करें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, देखिए अगर हम, अगर हम क्रिटिकल एंगल और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रिलेशन देखें तो क्रिटिकल एंगल और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रिलेशन क्या निकलेगा, one upon sine I C आना चाहिए, है ना, इस टाइप से कुछ, ठीक। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जो, अ, क्रिटिकल एंगल है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के कैसा है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। और अगर हम बात करें वेवलेंथ की तो यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और वेवलेंथ भी कैसे होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। और इन दोनों रिलेशन को हम देख करके बता सकते हैं कि जो क्रिटिकल एंगल है वो वेवलेंथ के कैसा होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। इसीलिए हम इसको कैसे लिख सकते हैं कि अगर हमारी वॉयलेट कलर को हम देखें तो वॉयलेट कलर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वॉयलेट कलर का जो, अ, वेवलेंथ है वो कैसा होता है, अ, कम होता है, ठीक है, मिनिमम होता है, या हम बोल सकते हैं लीस्ट होता है। इसीलिए इसका जो क्रिटिकल एंगल होगा वो भी कैसा होगा, मिनिमम होगा, लीस्ट होगा, ठीक। तो असर्शन जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। Reason, the wavelength of blue light is greater than the light of other colours. Wavelength of blue, अभी यहाँ पर हमने बोला वॉयलेट कलर के लिए भी, तो यहाँ पर वो ब्लू कलर की लाइट के लिए जो वेवलेंथ होता है वो कैसा होता है, लीस्ट होता है, ठीक। तो रीज़न जो है यहाँ पर गलत है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी चूज करेंगे, ठीक। वेवलेंथ जो है वो किसका ग्रेटर होता है, रेड कलर की लाइट का, ना कि ब्लू कलर की लाइट का।
ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, assertion is true while the reason is false. Next question, fifteenth question, assertion, the images formed by total internal reflections are much brighter than those formed by mirror और लेंसेज। बिल्कुल सही बात है कि अगर हम बात कर रहे हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की तो उसमें जो इमेज फॉर्म होती है वो मिरर से और लेंसेज से काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होती है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इंटेंसिटी है वो लॉस्ट नहीं होती किसके केस में, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के केस में हंड्रेड परसेंट जो है इंसिडेंट लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है, है ना। रीज़न पढ़ते हैं, there is no loss of intensity in the total internal reflection. बिल्कुल सही है रीज़न, हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर ए चूज करेंगे। ठीक, next question, assertion, the focal length of lens does not change when red light is replaced by blue light. एकदम गलत है ये। देखिए अगर हम इस हिसाब से देखें तो यहाँ तो इनका मतलब ये है कि जो फोकल लेंथ है वो डिपेंड ही नहीं करती वेवलेंथ पे, ठीक। लेकिन अगर हम देखें कि जो हमारी फोकल लेंथ है वो किस पे डिपेंड कर रही थी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड कर रही थी, है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड कर रही थी। और इस हिसाब से अगर हम बात करें कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो ब्लू कलर की लाइट का होगा वो कैसा होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जैसे अगर हम एन से डिनोट करें, refractive index of blue light is greater than the refractive index of red light, ठीक है। और अगर हम बात कर रहे थे क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमें पता है कि यार रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और जो वेवलेंथ है उन दोनों के बीच इनवर्स रिलेशन है, ठीक है। अगर वेवलेंथ जो है रेड रेड कलर की लाइट की ग्रेटर होती है, है ना, और ब्लू ब्लू कलर का लाइट का जो वेवलेंथ है वो कैसा होता है, स्मॉलर होता है। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा ब्लू कलर की लाइट का वो ग्रेटर होगा as compare to red colour की लाइट का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। और यहाँ से अगर हम बात करें कि जो फोकल लेंथ होगी वो इसके कैसी होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बोलें कि जो फोकल लेंथ होगा, फोकल लेंथ होगा किसका, रेड कलर की लाइट का, वो ग्रेटर होगा as compare to focal length of blue colour की लाइट, ठीक। तो यहाँ तो देखिए ना फोकल लेंथ जो है वो तो डिपेंड कर रही है किस पर, वेव लेंथ पे डिपेंड कर रही है। क्यों? क्योंकि यार रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड कर रही है वो, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेव लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो तीनों ही एक दूसरे से डिपेंडेंट है। तो यहाँ पर अगर हम देखें जो फोकल लेंथ है वो चेंज होगी, ठीक है, जो फोकल लेंथ है वो चेंज हो जाएगी। कैसे चेंज होगी? फोकल लेंथ जो है वो डिक्रीज हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ जो हम ऑप्शन नंबर चूज करेंगे वो होगा ऑप्शन नंबर हमारा डी। क्यों? क्योंकि असर्शन भी गलत है, है ना, आंसर जो होगा वो हमारा होगा डी, ठीक, जिसमें असर्शन जो है वो भी फॉल्स है हमारा। और रीजन में भी देखिए क्या लिखा है, the focal length of the lens does not depend on the colour of light, कि जो फोकल लेंथ है वो कलर कलर ऑफ लाइट पे, यानी कि जो वेवलेंथ है उस पर डिपेंड ही नहीं करता। लेकिन अभी हमने देखा कि ये तो डिपेंड कर रहा है ना, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। Next question, assertion, By increasing the diameter of the objective of telescope we can increase its range. बिल्कुल सही है, अगर हमने क्या किया, ऑब्जेक्टिव लेंस का जो डायमीटर है उसको बड़ा कर दिया, है ना, डायमीटर को बड़ा कर दिया तो जो रेंज होगी उसकी वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। रेंज जो होगी वो उसकी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। लेकिन अगर हम यहाँ पर रीज़न देखें, the range of telescope tells us how far a star of some standard brightness can be spotted by telescope. यहाँ रीज़न तो अपने आप में सही है, असर्शन भी अपने आप में सही है, लेकिन हमारा जो रीज़न है वो हमारे असर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, इसलिए हम चूज़ करेंगे ऑप्शन नंबर बी, ठीक। Next question, assertion. If objective and eye lens of microscope are interchange then it can work as telescope. देखिए, अगर हमारे पास एक ऑब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस है किसका, माइक्रोस्कोप का, ठीक, और हमारे पास देखिए माइक्रोस्कोप में जो आई लेंस होता है वो ग्रेटर होता है, ठीक, माइक्रोस्कोप में जो आई लेंस होता है वो ग्रेटर होता है और जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है वो कैसा होता है, स्मॉलर होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या बोला है कि अगर हम इसको रिप्लेस कर दें, है ना, ऑब्जेक्टिव को आई पीस बुलाने लगे और, अ, आई पीस को ऑब्जेक्टिव बुलाने लगे, तो क्या ये हमारा टेलीस्कोप का काम करने लगेगा? मतलब अगर मैं ऑब्जेक्ट को यहाँ रख दूँ तो क्या ये टेलीस्कोप की तरह, अ, बिहेव करने लगेगा? तो आंसर जो होगा वो होगा नो। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर हम बात कर रहे हैं एक ऑब्जेक्टिव, एक ऑब्जेक्टिव यानी कि नहीं, माइक्रोस्कोप में अगर हम बात कर रहे हैं एक आई पीस का, ठीक है, तो आई पीस के लिए, अ, ऑब्जेक्ट माइक्रोस्कोप में जो आई पीस होगा वो कौन सा होगा, ये बड़ा वाला लेंस, है ना। तो अगर हम इसको देखें तो ये हमारे लिए ऑब्जेक्टिव का काम करेगा, लेकिन इसकी जो फोकल लेंथ होती है वो मिलीमीटर के आसपास होती है या कुछ सेंटीमीटर के आसपास होती है, ठीक है। तो अगर हम इसको कंपेयर करने लगेंगे टेलीस्कोप से, तो भाई टेलीस्कोप का जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है वो तो बहुत ही बहुत ज़्यादा, उसकी जो फोकल लेंथ रहती है वो बहुत बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, इसके कंपैरिजन में। तो यहाँ पर ऐसा करना बहुत गलत हो जाएगा कि हम एक माइक्रोस्कोप के ऑब्जेक्टिव और आई पीस को इंटरचेंज कर दे तो वो टेलीस्कोप की तरह बिहेव करने लगेगा। आंसर इज नो। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि फोकल लेंथ जो होगी वो कैसी होती है, बहुत कम होती है इन लेंसेज की, ठीक है। तो जो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि हमारा असर्शन जो है वो गलत है। If objective and eye lenses of microscope are interchange then it can work as telescope, है ना, तो ये तो गलत है। The objective of telescope has small focus. देख, ऑब्जेक्टिव का जो, अ, टेलीस्कोप का जो ऑब्जेक्टिव रहता है, ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, उसका फोकल लेंथ कैसा होता है, स्मॉलर नहीं होता है बल्कि कैसा होता है, ग्रेटर होता है, लार्जर होता है ना। तो यहाँ पर जो हमारा असर्शन और रीज़न दोनों ही गलत है, इसलिए हम चूज करेंगे option number D.
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Assertion. If the angles of the base of the prism are equal, then in the position of minimum deviation, the refracted ray will pass parallel to the base of the prism. बिल्कुल सही है। देखिए अगर मेरे पास एक प्रिज्म है, ठीक है, और प्रिज्म में ये जो बेस एंगल्स हैं, इसके जो दोनों बेस एंगल्स हैं उनका जो एंगल है वो कैसा है, सेम है, ठीक। और अगर हम बात कर रहे हैं मिनिमम डेविएशन की, तो भाई मिनिमम डेविएशन में क्या होता है, angle of incidence is equal to angle of emergent. यहाँ से ना ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस रहता है वो किसके इक्वल होता है, एंगल ऑफ इमर्जेंट के, ठीक है, एंगल ऑफ इमर्जेंट के। तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये जो हमारा आर वन और are to होगा लेंस के अंदर, सॉरी प्रिज्म के अंदर का जो रिफ्रैक्टेड एंगल होंगे हमारे, वो भी कैसे हो जाएंगे, सेम, है ना। और ये जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे होगी वो कैसी हो जाती है, हमारी जो बेस लाइन है उसके पैरेलल दिखने लगती है, ठीक है। तो ऐसा सिर्फ तभी होता है जब हमारा जो प्रिज्म का बेस एंगल कैसा हो, इक्वल, और हमारी कंडीशन कौन सी हो, मिनिमम डेविएशन की कंडीशन हो, जिसमें हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो किसके इक्वल हो, एंगल ऑफ इमरजेंस के इक्वल हो, तभी हमारे आर वन और are to भी इक्वल हो सकते हैं, ठीक है। रीज़न पढ़ते हैं। In case of minimum deviation the angle of incidence is equal to the angle of emergent. Reason एकदम सही है, हमारा असर्शन भी सही है, ठीक है। तो इसलिए जो रीज़न है हमारा, देखो हमारे असर्शन को भी करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, तो हम यहाँ ऑप्शन नंबर ए चूज़ करेंगे। I hope आपको ये समझ आया हो। बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। Assertion, the refractive index of a prism depends on the kind of glass of which it is made of and the colour of light. बिल्कुल सही बात है कि एक हमारे पास प्रिज्म है, उसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो किस पे डिपेंड करता है कि वो किस टाइप का ग्लास है, है ना। प्रिज्म जो है वो किस टाइप के ग्लास से बना हुआ है इस पे डिपेंड करता है, और दूसरी चीज़ वो डिपेंड करता है कलर ऑफ लाइट पे, है ना, यानी कि वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। जो हमारा असर्शन है वो एकदम सही है। रीज़न पढ़ते हैं। The refractive index of a prism does not depend on the wavelength. ये तो देखो ऊपर क्या लिखा है कि जो कलर ऑफ लाइट है उस पर हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिपेंड कर रहा है, और कलर ऑफ लाइट मतलब कि वेवलेंथ की बात कर रहे हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। और नीचे क्या लिखा है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हमारे वेवलेंथ पे डिपेंड ही नहीं करता, यानी कि रीज़न जो है वो गलत है और हमारा जो असर्शन है वो एकदम सही है, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। I hope आपके, आपको आज के क्वेश्चन जो है वो अच्छी तरह से समझ आए हों। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने जो डाउट है वो पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आया तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक। और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे हमारे wave optics का जो, अ, wave optics के जो असर्शन रीज़न है उसको। आज की जो, अ, assertion reason question है उसको मैं Telegram channel physics catch through words पे शेयर कर दूंगी, तो आप वहाँ से क्वेश्चंस जो है वो देख सकते हैं और उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Bye bye.